हिमाचल प्रदेश में आयश्मान भारत योजना की तरफ लोगों का रुजान बढ़ता जा रहा है छोटी बड़ी करीब अठारा सो बीमारियों को इस योजना में शामिल किया गया है और सभी बीमारियों का इलाज निशुल्क किया जा रहा है प्रदेश में करीब 21 लाख लोगों को आयश्मान भारत योजना में शामिल किया गया है और इनका जयन सामाजिक आर्थिक सर्वेक्ष्रम 2011 के आंकडों के आधार पर हुआ है शिमला जिले में चौपाल क्षेत्र के हनल गाओं के निवासी गोपाल शर्मा भी इन में से एक है जो इन दिनों शिमला के दीन दयाल उपाध्याय अस्पताल में उपचारा धीन है गुपाल शर्मा का पेट की पथरी का ओपरेशन हुआ है और सारा घर्च योजना के माध्यम से केंद्र सरकार वहन कर रही है गोपाल शर्मा की पतनी संगीता के मताबिक आयुश्मान भारत योजना शुरू कर केंद्र सरकार ने गरीबों का खयाल रखा है और उन्हें लंबी उम्र वो स्वस्थ आयुजीने का मौका मिला है राश्ट्रिय स्वास्त मिशन के कारडधार को और मनरेगा कामगारों का भी योजना के तहत मुफ्त इलाज हो रहा है शिमला से डीडी नियूज के लिए ग्यान ठाकूर की रिपोर्ट